वीडियो में तो आज आपके सामने जो गाड़ी खड़ी है यह टाटा के एक ऐसा प्रोड़क्ट है ना जो लोग माइक्रो एस्यूवी यह कॉम्पेक्ट एस्यूवी एफोर्ड नहीं कर सकते ना उनके लिए टाटा वालों ने एक स्पेशल वेरेंट बनाया है जो की है कैटेग्री तो हैच पैक है लेकिन जो इसमें जो ग्राउंड जो मिल जाता है ना वह यहां पर एक ऐस्यूवी टाइप ग्राउंड इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है बाकी अंदर बैठेंगे तब भी एस्यूवी वाला ही एक है आता है यहें टाटा टिए को का एक्सक्राइब कर लीजिगार शुरू करते हैं सबसे फिरेंट के ौडियां के बात करेंगे ँचाहां आप solamente के डेख सकते हो और यह सके तो यहाँ पर एक संपते हैं, निकरें आ पर जो सब्सका का नियूद सब्सक्राइब, तर दो बाक्य बहुत जो, वह aabut में यहाँ आप पर और होाँ, यह कुंअ पर धे शुर्ण में घ्र लगायाक के थे, wa saham的話 दिये गए हैं जो एक अच्छा यहां पर लूग आ रहा है प्रीमियम लुक बागी जो ग्रील यहां पर मैट ब्लैक प्निशिंग के साथ ही यहां पर मिल रहा है काफी अच्छे लग रहे है एरो पैटन में यहां पर दिया गया है बागी जो है टाटा का लोगो है यहां पर य बैंस वाले जो है अब चाहे तो आफ्टर मार्केट इसमें लगवा सकते हो जिससे की एक तम प्रोजेक्टर जो एलेडी है वह इसमें पर जरूर यहां पर फील आजाएगा बागी यहां पर साइड में भी देख सकते हो अलग से हैलोजन हेड्लैम पर दिया गया है रिफ्लेक अगर आप देखेंगे इसको तो यह कार का साइड प्रोफवाइल है जो साइड में प्लास्टिक ग्लाइड़िंग जो देखने के लिए मिल रहा है सिसकी विज़े से जो है जबरदस्त हम पर गाड़ी का स्थे प्रोफड लग रहा है कार की लंबाई की बात करेंगे तो यह यहां पर 302 mm के यहाँ पे मिल जाती है जबरदस्त है कारगी चोड़ा ही हे वह यहाँ पर 1670 mm की मिलता है और कार की उचाही है वो यहाँ पर 1537 mm की देखने के विल की बात करेंगे तो वील यहां पे हाईपर स्टाइल स्टील रिम यहां पर मिलता है जो की डियॉल अटॉन फील के साथ यहां पर मिल रहा है काफी अच्छे हैं देख सकते हो एकदम दूर से जो हैं अलाइबी लगते हैं लेकिन इंपनी चार। प्रोफाइल जो है 125 रपंद्रा यहां पर देखेंगे तो यहां पर अर्बियम इसका एलेक्टर एर्जिस्टेबल फोल्डेबल दोनों यहां पर आ जाते हैं और यह जो है बॉडी कलर से सेपरेट है प्यानो ब्लैक फ्निशिंग ऊपर आ में नीचे मैं प्लैक नीचेंग है तो काफी अच्छी अच्छे आप लग रहा है बॉडी कलर का एल दिक पिलर जो है वह ब्लैक कि झार्ष्चंड12 आफिके लेकले मिलता है फ्यूल टेंक की बात करेंगे तो यहां पे 35 लेटर यानि 35 लेटर के यहां पे मिल जाता है जो की सही यह अच्छा रेंज यहां पे जरूर मिल जाता है अब आते हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल के तरफ तो यह से देखिए यह र मुंप देए का यह सबुल्ज और इसका कर्या काफि अच्छी लग रहें जाधास कर यह ऑंचे लेगरा ही है जेस्ट्रेमेंट रही शेक्व प्लास्टी का यह मिल जाए यहां पर ROB ये लेट इनारीजी है इनारजी की भी है अपर मिल जाता हूं यहां पर तो यहां पर आपी देखें इस अपर यह है और बूट को ओपन करने के लिए यहां पर बटन दिया गया इलेक्ट्रमाइग्नेटिक जो बटन होता है वह यहां पर दिया गया है रियर भी देखेंगे तो सिल्वर कलर का यहां पर स्कृट प्लेटे आ रहे हैं जो रियर से बलकी लुक यहां पर देती है गाड़ी को अब जो इसका बूट दिखाते है आपको तो करते हैं ओपन देखें कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है तो यहां पर बूट इस्पेस देखेंगे अच्छा यहां पर मिल जाता है कैपैसिटी की बात करूँगा तो दो सो बैल इस लेटर का बूट इस गाड़े में मिलता ह है पार्सल ट्रे हो गया करते है ओर होक यह पर दिया गया है 325 बैस्पी बगरहा है वह इसके नीचे प्लेजे रहता है सटेपनी यहां पर सीटील रिम के साथ नर्म गश्राव होते हैं संटफ हैंŁल घ्रिंव मिल और यह उस यह साइथ इस दूछल्टए दोनी चोटार आ तो अब चलते हैं गाड़ी के अंदर तो पहले डोर को ओपन करके हैं तो यह है इसका डोर काफी अच्छा लग रहा है देख सकतो ब्लैक कलर का ओल ट्रेटमेंट यहां पर देखने के लिए मिलेगा इंटेरियर में सबसे पहले डोर की बात करेंगे तो यहां पर जो है प्लास तो आफ दून हो जाता है अब उठाने के लिए एक रहा है जो नॉर्मल यह ब्टन जैसे आता है यहां पर इस पीकर ग्रिल में जाता है नियूपर होलडर बौटल होल्डर यह यह आपर डोर में मिल जाते हैं अब यहां पर इसकी सीड देखेंगे आप तो सीड काफी अच् तो अंदर मैं बैठ चुका हूं देख सकते हो इसका इंटीर काफी अच्छे लग रहे हैं और सबसे पहले स्टेरिंग देखेंगे तो स्टेरिंग जो है यहां पर डीकट के साथ यहां पर मिल रहा है कुछ इस तरीगे से सही है अच्छा लग रहा है बाकी यहां पर कमांड बॉल्म अपडाउन और यहां पर ब्लुल्टूत मोड चेंज करते हैं यहां पर बटन मिल जाते हैं इधर जो है क्रूस कंट्रोल कम जादा करना यह सारी चीज़ अब बटन सियां पर दिए गये हैं बाकी इधर जो है वाइपर मिल जाता है जो क्यों आटोमेटिक के अब यहां पर ऐसे तरह कर सकते हो और इस साइट से जो है इसके नॉर्मल जो फंक्शन वगरा है वह आप देख सकते हो एवरेज वगरा ट्री पर ट्रिपी यह सब यहां पर चेक आउट कर सकते हो तो यह था इसका क्लूस्टर के बारे में बाकि music system की बात करेंगे तो यहां पर 7-inch का टच स्क्रीन मिल जाता है जबर्दस साउंड कॉलिटी आपर मिल जाता है बहुत अच्छा कॉलिटी है और इसकी जो टच रिस्पॉंस है भो भी बहुत बढ़िया है और इसमें Android और अपल कार प्ले प्ले हो जाता है यूज जाता है लेकिन उसके लिए आपको वायर अपड़ता है तो इसमें wireless नहीं आता है बाकि reverse camera देखेंगे इसमें तो कुछ इस तरीके से यहां पर कैमरी की कॉलिटी मिलती है ताटा की जो है गाडियों की जो काफी अच्छा है आपर मिलता है तो यहां पर जो है कुछ बटन्स बगरा दिये गए है जिससे सेंटर लॉक अपर बाकि यहां पर इस पेस है स्पेस में रख सकते हो और यहां पर जो है कार के कीज मिलती जिसमें लॉक अनलॉक और लाइट को अन आफ और बूट को ओपन करने के लिए गया है त्रांस्मिशन यहां पर 5-E-speed manual ट्रांस्मिशन यहां पर मिल जाता है देख सकते हो लैध से जो है टैबलेट होलडर भी उपर दिया गया है बल्लब जो आइपेड वगरा हो तो यहां पर रख सकते हो तो यह है इसका इंटेरियर डैज़वड वगर आप देख लो और एयर बैक की बात करेंगे तो इसमें दो ही आते हैं अभी फिलाल टाइम में और यहां पर जो है है टिकेट होलडर मिल जाता है यह काफी अच्छा यूसफूल लगता है मुझे और यहां पर जो है इसका अलग से टिकेट होलडर इसका वैनेट संवाइजर में दिया गया है माइक्रोफून यहां पर है और यहां पर जो है इसका वैनेटी मिरर दिया गया है और यह इसका स तो यह सही है अब चलते हैं पीछे आए पर इसका रियर वाले डॉर देखेंगे सेम जो फ्रेंड में था वैसे यहां पर भी मिलता है यहां पर देखेंगे डॉर लिवर हो गया ट्विटर आवर डॉल बटन यहां पर जो बॉटल होल्डर यहां पर मिल जाता है आफ याँ पर सिस्ट यहां पर पैसेंजर के लिए आखेंगी ना वह यहां पर फैक्स काफी अच्छा है यहां पर देह सकते हो तो यह आपको शिर यहाild में बाकि में आपको बता दिए याँ पेछवाले प्ञार सेक्थे यहाँ परकास मिल रहते हैं इस ने का इन्डिया अब बात करते हैं की तो पहले आपको बार इंजन दिखा दिखा दिन RJ यह है इसका इंजन देख सकते हो बहुत अच्छे से यहां पर प्लेजड है बागी यह जो इंजन आता है यह थ्री सिलिंडर के साथ आता है लेकिन जो रिफाइन्मेंट लेवल है वो काफी हद तक बैतर हो चुका है एक बार आप टैस्ट्राइब लेकर जरूर देख सकते हैं और इसमें जो पावर जो प्रेडूस करता है वो नॉर्मल जितने भी इस सेग्मेंट में जितने भी गाड़ी आते न उससे ज्यादा है 1.2 लिटर का इंजन इसमें आता है और 84 पीस का पावर यह जनरेट करता है और टॉर की बात करेंगे तो 113 नम का यहां पर मिल जाता है इसमें प्रॉपर इंसलेशन भी दिया गया है और हीटिंग जो है उपर न आये करते हैं इसको बंद नहीं हुआ यह जो है इंजन काफी अच्छा यहां पर माइलेज भी दे देता है वो 20 kmpl का माइलेज यहां पर आया है काफी हद तक बहतरी माइलेज इसको मान सकते आप और बड़िया गाड़ी है अब आते हैं इसके कीमत के उपर कितने में यह मिल रहा है एक्शुरूम कीमत की बात करे करके मिल जाती है बाकी ऑन रोड की बात करेंगे तो अगर आप इसको उत्राखंड से लेना चाते हैं तो उत्राखंड में यह पड़ेगा आपको आठ लाग 45,000 के आसपास में ऑन रोड बैढ़ जाता है बाकी हर महीने की साफ़ से इसके डिसकाउंट स्कीम भी चलती है तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है